ये तो बहुत ही आसान सवाल है। The diagonals of a rhombus are 24 centimetre and 10 centimetre, its area is. ये तो बहुत आसान सवाल है, फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा। 120 centimetre square, Mahadev unit should be correct. Centimetre square भी लिखिए आगे, या आप स्क्वायर सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से भी लिख सकते हैं आप, स्क्वायर सेंटीमीटर, स्क्वायर सेंटीमीटर। भव्य, अरे बहुत ही आसान सवाल है, रोम्बस दिया, रोम्बस के डायगोनल्स आपको दिए, ठीक है, जब रोम्बस के डायगोनल्स दिए तो डायरेक्टली फॉर्मूला है, ये रोम्बस होता है, चारों साइड्स रोम्बस की सेम होती हैं, ठीक है, ये दो डायगोनल्स हैं, सपोज ये डायगोनल्स हैं, सपोज ये डी वन है और ये डी टू है, सपोज ये डी वन है और ये डी टू है, diagonals they bisect each other at 90 degree at the centre, ठीक है, तो जो फॉर्मूला होता है area of rhombus, area of rhombus कितना होता है, half into product of its diagonal, half into D one into D two, ठीक है, तो डी वन और डी टू तो दिया है, डी वन कितना दिया है 24 सेंटीमीटर और डी टू कितना दिया है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, so half into D one 24 into 10, unit will be centimetre square, okay, 212 times, so it will be 120 centimetre square. Very simple, okay, direct formula based. समझ में आया?